हेलो दोस्तों, दोस्तों देखो कुछ लोग मुझे पूछ रहे थे कि क्या भोला का जो कलेक्शन आएगा वो कैसे हो सकता है, क्योंकि अगर अच्छा हो सकता है क्या, क्योंकि अगर Pathaan ने बहुत से रिकॉर्ड तोड़े हैं तो क्या भोला अच्छा करेगी? तो उसके लिए मेरा आंसर है यस। लेकिन वो कैसे करेगी उसके लिए मैं आपको ये क्लियर बता दूं कि सबसे पहले जैसे एस आर के फ़ैन क्लब्स की अगर मैं बात करूं, पहले वो बहुत सपोर्ट करते थे, लेकिन उस टाइप से अगर मैं बात करूँ ना, क्योंकि जो मूवीज़ उसने सिलेक्ट किए थे जब हैरी मेट सेजल, ज़ीरो, तो उनका सपोर्ट कुछ काम नहीं आ रहा था, क्योंकि वो ऐसी मूवीज़ थी जिनको वो सपोर्ट करके भी फ़ायदा क्या था, नहीं हो पा रहा था। और वो एस आर के फ़ैन क्लब्स ने भी उसका प्रमोशन नहीं किया ज़्यादा, क्योंकि स्टोरी नहीं थी। अब यहाँ पे इन्होंने स्टोरी थी, एक्शन थी, ड्रामा था, मास ऑडियंस के लिए ये सही मूवी थी, इसलिए उन्होंने एक एक दो दो महीना प्रमोशन उसने नहीं किया खुद शाहरुख ने, लेकिन उनके फ़ैन क्लब्स ने शुरू किया करना। Ajay Devgn के फ़ैन क्लब्स को मैं इतना ही कह सकता हूँ कि आप भोला को लेके अगर एक हाइप क्रिएट करोगे जैसे Pathaan को लेके हुई थी, तो डेफिनेटली Ajay Devgn की पहली 300 करोड़ कमाने वाली भारत की ये मूवी भोला साबित हो सकती है। तो ये मास महाराजा के फैंस पे भी डिपेंड है, क्योंकि देखो ये हाँ, ये नहीं बोल सकते आप कि नहीं नहीं एक्टर ही सब कुछ करे वही करेगा ना प्रमोशन, हमें क्या ज़रूरत है। देखो भाई शाहरुख के फैंस से तो आप लोग ये सीख ही लो कि बैक करना आपको आना चाहिए। 4-5 मूवीज़ का अच्छा रिजल्ट नहीं था उसका, लेकिन उन्होंने उसको बैक करना नहीं छोड़ा ना। आरसीबी फैंस ने आज तक उनको बैक करना नहीं छोड़ा ना, करेक्ट है ना। एग्जाम्पल क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि आपके फैंस ही आपको चढ़ा सकते हैं आपके हीरो को। तो भाई अब Ajay का यही कहूँगा मैं, देखो दृश्यम 2 एक Successfull मूवी साबित हुई है, कम बजट वाली। यहाँ पे शायद भोला का ये हो सकता है कि वो 150 करोड़ बजट भी हो सकता है इसका, क्योंकि बहुत पैसा खर्चा किया है मैंने सुना है, और आपने वी एफ एक्स वगैरह देखा होगा उस मूवी के। और जो लोग रीमेक रीमेक कर रहे हैं ना, उनको बार बार आप टारगेट करो कि भाई क्रिटिसाइज़ मत करो, कोई ज़रूरत नहीं है, हम रीमेक भी चला लेंगे, डायरेक्ट बोल देने का। हालांकि रीमेक नहीं है ये मूवी, बहुत से चेंजेस है, लेकिन जो लोग रीमेक रीमेक कर रहे हैं उनको मैं बार बार ये कह रहा हूँ, क्योंकि ये वर्ड यूज़ करना इसलिए ज़रूरी है कि जो हेटर्स है उनको आप दबा सको, आप उनको कंटिन्यूटी हाइप क्रिएट करो। जैसे Ajay Devgn जी भी रोज़ कुछ ना कुछ उसका पोस्ट कर रहे हैं, आप, आप भी करो। आपके फ़ैन क्लब्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि बाकी के लोग उसको लेके एक्साइट हो, तो ही मेरे अकॉर्डिंग ये मूवीज़ का अच्छा हो सकता है। देखो अच्छा तो होने वाला है, मैं तो ओपनली बोल रहा हूँ, भोला का जो Ajay Devgn का पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है और उसकी जो एक रिस्पेक्ट है लोगों के मन में, मतलब जिस तरीके से उसको रिस्पेक्ट देते हैं लोग, भोला चलने तो वाली है, लेकिन आपको अगर उसको रिकॉर्ड तोड़ बनाना है कि नहीं भाई मास मूवी है, देखो पहली बात एक्शन है, ड्रामा है, स्टोरी है, पूरा मास एकदम यहाँ पे पॉपकॉर्न ऑडियंस के लिए भी है, पूरा सीटी वीटी बजाने वाला टाइम आ चुका है, तो आएगा। लेकिन आपको सिर्फ वो 250 तक नहीं सीमित रखना है। अगर उस मूवी को आपको 300 350 पार कराना है भारत में, वर्ल्ड वाइड 400-500 अगर करना है, तो आपको उसकी हाइप क्रिएट करनी पड़ेगी बस।
नहीं कर पाओगे तो भाई मूवी तो चलेगी लेकिन उतना नहीं चलेगी जितना आप चाहते थे। तो भाई क्योंकि उस मूवी में मुझे लगता है कि हाँ जो लोग रीमेक रीमेक कर रहे हैं तो भी मैं कहूँगा, तो भी मुझे लगता है कंटेंट होगा। तो भाई आपको कंटेंट भी है, मास भी है, पैसा भी है, आ, मतलब पैसा लगाया भी बहुत ज़्यादा है, तो भाई सब कुछ है इस मूवी में, एक्शन है, ड्रामा है, तो आपको क्या चाहिए? आपको सिर्फ पोस्ट्स करनी है। तो ये मैं ट्रिक बता सकता हूँ और ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते। मेरी तरफ से मैं अच्छी मूवीज़ को डेफिनेटली सपोर्ट करता हूँ। अभी वक्त बताएगा Bholaa कैसी जाएगी। मेरे अकॉर्डिंग जिस तरीके से टीज़र वन टू था, ये भाई ये मिनिमम तो इसको हिट सुपर हिट का टैग मिलने वाला है। ब्लॉकबस्टर करना फैंस पर रहता है। शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो। Thank you.